Welcome to GovtJobs4you YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे 2 अप्रैल 2019 के करंट अफेयर से बनने वाले वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि लास्ट में हम आपसे पूछते हैं कुछ सवाल जिसका आंसर आपने देना होता है हमें कमेंट बॉक्स में। साथ में अगर आप जुड़ रहे हैं पहली बार इस वीडियो के माध्यम से हमारे चैनल के साथ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, एक अप्रैल को। एक अप्रैल को भारतीय रिजर्व बैंक, जो कि भारत का केंद्रीय बैंक भी है, इसका स्थापना दिवस मनाया गया। आप सभी जानते हैं कि 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी विद अकॉर्डेंस आरबीआई एक्ट 1934। और आपको मैं बता दूं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो हेड ऑफिस था वो पहले कोलकाता में था और 1937 को इसको वहां से ट्रांसफर करके मुंबई लाया गया। In present Reserve Bank of India का जो हेड ऑफिस है वो है मुंबई में। और अगर बात करें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर और डिप्टी गवर्नर की, तो आरबीआई में होता है एक गवर्नर और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। In present Shaktikanta Das Reserve Bank of India के गवर्नर है। और अगर बात की जाए डिप्टी गवर्नर की, तो चार जो डिप्टी गवर्नर है वो है N S Viswanathan, doctor Viral V Acharya, Mahesh Kumar Jain और बीपी कानूनगो। तो आपको यहाँ से इतनी जानकारी रखना जरूरी है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option number C, Manu Sawhney. Manu Sawhney को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद मतलब कि आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नए सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया। अब थोड़े से क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं आईसीसी से। अगर बात की जाए आईसीसी की एस्टेब्लिशमेंट ईयर की, मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कब स्थापित किया गया, तो ये स्थापित किया गया था 15 जून 1909 को। मतलब कि बहुत पुरानी ये संस्था है जो कि पूरे विश्व में जितने भी क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है उनका नियंत्रण करती है। मतलब कि वर्ल्ड कप हो गया, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो गया, उनका ऑर्गेनाइजेशन ये संस्था करती है। अगर बात की जाए इसके चेयरमैन की, तो इसके जो चेयरमैन है वो है शशांक मनोहर। इसका जो हेडक्वार्टर है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का वो है दुबई, मतलब कि यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो आपको यहाँ से इतने क्वेश्चन याद रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि एक बहुत ज़्यादा करंट अफेयर्स से क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन है, जुजाना कपुतोवा किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number C, Slovakia. Slovakia की जो पहली महिला राष्ट्रपति बनी है उनका नाम है जुजाना कपुतोवा। जुजाना कपुतोवा स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। अगर बात की जाए स्लोवाकिया की, तो यहाँ की जो राजधानी है उसका नाम है ब्रातिस्लावा। और अगर बात की जाए यहाँ की करेंसी की, तो स्लोवाकिया की जो करेंसी है वो है यूरो। यूरो यहाँ की करेंसी है और यहाँ की जो कैपिटल है वो है ब्रातिस्लावा। तो आपको ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की।
Question number fourth, ICICI securities के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आपको इस तरह से क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि किसकी नियुक्ति की गई, किसने अभी इस्तीफा दिया। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option number C, Vijay Chandok. Vijay Chandok को आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है, हाल ही में उत्कल दिवासा या ओडिशा दिवस कब मनाया गया? करंट अफेयर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे डेज इस तरह से पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ आपसे पूछा गया है कि उत्कल दिवासा या ओडिशा दिवस कब मनाया गया। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक अप्रैल को। तो यहाँ पर आपसे दो क्वेश्चन बन जाते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या था कि उत्कल या ओडिशा दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर है एक अप्रैल। तो यहाँ से आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि ओडिशा दिवस की स्थापना कब से शुरू हुई या ओडिशा कब बना। तो इसका जो राइट आंसर है वो है एक अप्रैल 1936 को। जी हाँ, 1936 को ओडिशा की स्थापना की गई थी, जो कि 1 अप्रैल 1936 को इसकी स्थापना की गई थी। अब बात करते हैं ओडिशा की, क्योंकि ओडिशा यहाँ पर आ रहा है तो ओडिशा से क्वेश्चन जो भी बन सकते हैं उनके बारे में यहाँ बात करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपका बनता है ओडिशा से कि ओडिशा की राजधानी कहाँ है। तो आप सभी जानते हैं कि ओडिशा की जो राजधानी है वो है भुवनेश्वर, और यहाँ के जो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है नवीन पटनायक। और अगर बात की जाए गवर्नर की तो यहाँ के गवर्नर है गणेशी लाल। जी हाँ, गणेशी लाल ओडिशा के गवर्नर है। और अगर बात की जाए ओडिशा की लोकसभा सीट्स की तो यहाँ पर है 21 लोकसभा सीट, 10 राज्यसभा सीट और एक विधानसभा की सीट्स ओडिशा राज्य में।
क्वेश्चन नंबर सिक्स।
हाल ही में किस देश ने दूसरी पीढ़ी के रिले उपग्रह लॉन्च किए हैं? मतलब कि सेकंड जनरेशन के रिले उपग्रह किस कंट्री ने लॉन्च किए हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी, चीन। चीन ने ही इस बार जो सेकंड जनरेशन के रिले उपग्रह हैं उनको लॉन्च किया है। तो अब बात करते हैं चीन की। तो चीन की जो कैपिटल है, आप सभी जानते हैं चीन की जो कैपिटल है उसका नाम है बीजिंग, और यहाँ की जो ऑफिशियल करेंसी है वो है रेनमिनबी। और अगर बात करें यहाँ के प्रेसिडेंट की जिनका नाम है शी जिनपिंग। तो आपसे यहाँ से इतने ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर आपको डाउट हो रहा होगा कि यहाँ की जो ऑफिशियल करेंसी है वो युआन है या रेनमिनबी है। तो आपको मैं इस डाउट क्लियर करना चाहता हूँ, आपका जो डाउट है उसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि रेनमिनबी का हिस्सा है युआन, जैसे भारतीय रुपए का हिस्सा है पैसा, वैसे ही रेनमिनबी का जो हिस्सा है वो है युआन। तो यहाँ आपको याद रखना है कि चीन की जो ऑफिशियल करेंसी है वो है रेनमिनबी, युआन इसका एक हिस्सा है, मतलब कि एक पार्ट है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की।
हाल ही में देश का तीसरा सबसे बड़ा बैंक कौन बना? ये क्वेश्चन तीन बार पूछा जा चुका है। जब से हम इस सीरीज को शुरू कर रहे हैं करंट अफेयर की, तब से मैं इस बार इस क्वेश्चन को तीन बार आपका बता चुका हूँ कि भारत का जो तीसरा सबसे बड़ा बैंक है वो बना है बैंक ऑफ बड़ौदा। ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा बन चुका है भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक। ये क्यों बना है आप सभी जानते हैं कि 1 अप्रैल 2019 को देना बैंक, विजय बैंक को बैंक ऑफ बड़ौदा में सम्मिलित किया गया, मतलब कि इनका मर्ज कर दिया गया है। अब बैंक ऑफ बड़ौदा बन चुका है भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक। और अगर बात की जाए बैंक ऑफ बड़ौदा के हेड ऑफिस की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा का जो हेड ऑफिस है वो है गुजरात के वडोदरा में। और अगर बात करें इसके एमडी की, मैनेजिंग डायरेक्टर की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा के जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनका नाम है पी एस जयकुमार। और अगर बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की टैगलाइन की, तो वो है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। तो यहाँ से आपको इतना ही पढ़ना है जो कि आपके लिए सफिशिएंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की। हाल ही में इसरो ने उन्नत खुफिया उपग्रह इमीसेट को कहाँ से लॉन्च किया? तो यहाँ आपके जो क्वेश्चन है वो बहुत सारे बन जाते हैं। सबसे पहले कि उन्नत खुफिया उपग्रह जो कि है इमीसेट, इसको कहाँ से लॉन्च किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है श्रीहरिकोटा से। ठीक है, श्रीहरिकोटा से इसरो ने उन्नत खुफिया उपग्रह इमीसेट को लॉन्च किया गया है। और अगर बात की जाए इसके साथ कौन कितने उपग्रह को और लॉन्च किया गया है, जो कि है अन्य 28 अन्य उपग्रह को भी इस इमीसेट के साथ लॉन्च किया गया है। और किस व्हीकल के साथ, मतलब कि किसके साथ इसको लॉन्च किया गया है, तो वो है P S L V C forty five. तो ये इस तरह से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। अब बात करते हैं इसरो की, क्योंकि इसरो से यहाँ पर क्वेश्चन बनने वाले हैं। इसरो की फुल फॉर्म आप सभी को पता है कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और अगर बात की जाए इसके एस्टेब्लिशमेंट ईयर की, तो इसरो का जो एस्टेब्लिशमेंट था वो था 1969 को, उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना की गई थी। और प्रेजेंट में इसरो के जो निदेशक है, जो डायरेक्टर है, उनका नाम है के सिवन और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु में। तो यहाँ से आपके इतने क्वेश्चन बन जाते हैं। और अगर बात की जाए श्रीहरिकोटा कहाँ स्थित है, तो यह स्थित है आंध्र प्रदेश में। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आपके स्क्रीन पर। हाल ही में विवेक दुबे को किस राज्य के लोकसभा चुनाव के लिए केंद्रीय पुलिस पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है? अब आपको ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट बनता है, इसलिए जरूरी बनता है क्योंकि आपको पता है इलेक्शन अभी चल रहा है भारत में, लोकसभा इलेक्शन अभी होने वाले हैं, तो इससे रिलेटेड आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आने वाले एग्जामिनेशन में। तो यहाँ पर पूछा गया है कि विवेक दुबे को किस राज्य में लोकसभा चुनाव के लिए केंद्रीय पुलिस पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पश्चिम बंगाल और झारखंड, मतलब कि दोनों।
दोनों ही राज्यों में विवेक दुबे को लोकसभा चुनाव के लिए केंद्रीय पुलिस पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। हाल ही में दुनिया भर के कितने देशों में अर्थ आवर 2019 मनाया गया? आपको अगर पता होगा कि अर्थ आवर क्या है तो आप जानते होंगे कि ये क्यों मनाया जाता है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कितने देशों में यह मनाया गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है 188, 188 कंट्रीज में अर्थ आवर 2019 मनाया गया है। तो इस बार का जो अर्थ आवर 2019 का जो थीम था वो क्या था? वो था connect to earth. Connect to earth earth hour 2019 की थीम थी और ये मनाया गया था 30 मार्च 2019 को। और ये क्यों मनाया जाता था? आपको पता है कि रात को साढ़े आठ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे के बीच में एक घंटे के लिए पूरी की पूरी बिजली बंद की जाती थी। तो ये अर्थ आवर जो दिवस मनाया गया था वो मनाया गया था 30 मार्च 2019 को और इस बार की अर्थ आवर 2019 की थीम थी कनेक्ट टू अर्थ। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पाब्लो नेरुदा संग्रहालय का दौरा किया है, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, चिली। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी पाब्लो नेरुदा संग्रहालय का दौरा उन्होंने किया है जो कि स्थित है चिली में। और आपको पता है कि आजकल राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद विदेश यात्रा पर हैं। इससे पहले वो बोलिविया में थे, जिसके, जिसका मैंने जिक्र आपको कल किया था बोलिविया के बारे में। तो अब इन्होंने जो दौरा किया है पाब्लो नेरुदा संग्रहालय, आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि पाब्लो नेरुदा संग्रहालय कहाँ स्थित है, तो इसका राइट आंसर है चिली में। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की। हाल ही में global Indian women of the year पुरस्कार किसने जीता? हाल ही में global Indian women of the year का जो पुरस्कार है, जो अवार्ड है, वो किसने जीता है? इस, इसका राइट आंसर है इंदिरा नूई। इंदिरा नूई को global Indian women of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर जो पिछले कल हमने आपसे पूछा था, हाल ही में सोलहवीं कनाडा भारत जेडब्ल्यूसी की बैठक कहाँ आयोजित की गई थी, की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ओटावा। आप जितने भी लोगों ने कमेंट किए हैं बिल्कुल सही कमेंट की है। ओटावा ही जहां पर सोलहवीं कनाडा भारत जेडब्ल्यूसी की बैठक होने वाली है। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की, मतलब कि आज के क्वेश्चन की, जो कि आपने हमें बताना है कमेंट बॉक्स में। तो क्वेश्चन आपका है, हाल ही में कैंडिडेट कनेक्ट और शेयर यू वोट नामक दो नए भारत विशिष्ट उपकरण किसने लॉन्च किए हैं? मैं आपको क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूं। हाल ही में कैंडिडेट कनेक्ट और शेयर यू वोट नामक दो नए भारत विशिष्ट उपकरण किसने लॉन्च किए हैं?
तो इसका आंसर आपने हमें देना है कमेंट बॉक्स में। ऑप्शन आपके लिए ये रहेंगे गूगल, फेसबुक, इसरो, भारत निर्वाचन आयोग। तो आपने सही आंसर हमें देना है कमेंट बॉक्स में और साथ में ये भी लिखना है कि कैंडिडेट कनेक्ट क्या है और शेयर you vote क्या है। थोड़ा सा आपने लिखना है, जो सबसे अच्छा लिखेगा उनका कमेंट हम पिन करेंगे। तो आज करंट अफेयर की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अब किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।